बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं Mohammad Bilal, SST from Taunk KPK, Pakistan. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है limiting and excess reagent. Stoichiometry chapter का एक बेसिक टॉपिक है limiting and excess reagent. और इसको सीखने के लिए देखें ज़रा, अगर हमारे पास एक बीकर है और इस बीकर के अंदर हम हाइड्रोजन का एक मालिक्यूल डाल देते हैं तो ये हाइड्रोजन का मालिक्यूल बीकर के अंदर ऐसे ही फिरता है, किसी के साथ रिएक्शन नहीं करता। अब इसके अंदर हम एक दूसरा हाइड्रोजन मालिक्यूल डाल देते हैं, अब भी ये आपस में रिएक्ट नहीं करते क्योंकि रिएक्ट करेंगे तो फिर से यही H2 बनेंगे। अब इसके अंदर हम एक ऑक्सीजन का मालिक्यूल डाल देते हैं। ऑक्सीजन का मालिक्यूल जैसे हमने डाला तो इसमें देखें ज़रा कि ये आपस में रिएक्ट करेंगे और रिएक्शन के बाद इससे बनेगा वाटर। अब आपने देखा कि दो हाइड्रोजन के मालिक्यूल और एक ऑक्सीजन का मालिक्यूल जब रिएक्ट करते हैं तो उससे दो वाटर के मालिक्यूल बन जाते हैं। अगर हमने इस दूसरे कंटेनर में मीथेन का एक मालिक्यूल डाला तो उसके साथ ऑक्सीजन के दो मालिक्यूल डालेंगे और जिससे बनेगा, जैसे ये रिएक्ट करेंगे तो इससे बनेंगे कार्बन डाइऑक्साइड प्लस दो मालिक्यूल ऑफ वाटर। तो ये बैलेंस केमिकल इक्वेशन का, का जो कमाल है वो ये है कि ये आपको बताता है कि इतने हाइड्रोजन के मालिक्यूल इतने ऑक्सीजन के मालिक्यूल के साथ मिलेंगे तो उससे ये प्रोडक्ट बनेगा, या इतने किसी भी एक सब्सटेंस के मालिक्यूल जब दूसरे किसी सब्सटेंस के मालिक्यूल के साथ मिलते हैं तो उसकी तादाद कितनी होनी चाहिए वो फिक्स है, वो आपको बैलेंस केमिकल इक्वेशन बताता है। लेकिन अगर मैं इस हाइड्रोजन वाले केस में अगर एक मालिक्यूल और हाइड्रोजन डाल दूं, अब देखें ज़रा ये हाइड्रोजन जो है ये रिएक्ट करना चाहता है लेकिन इसको कहीं से ऑक्सीजन नहीं मिल रहा, और जब इसको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो ये इसी तरह फिरता रहेगा बीकर के अंदर और ये रिएक्ट नहीं करेगा। इसका मतलब ये है कि ये हाइड्रोजन गैस जो है ये हमारे पास एक्सेस में है और वो जो ऑक्सीजन था वो लिमिटिंग था, वो ख़त्म हो गया। तो किसी भी रिएक्शन में अगर आप एक चीज़ की अमाउंट ज़्यादा ले लेते हैं और दूसरी चीज़ की अमाउंट कम ले लेते हैं तो जो वो ज़्यादा चीज़ होती है वो रिएक्शन के अंदर इसी तरह रह जाती है, रिएक्ट नहीं करती, क्योंकि उसको रिएक्ट करने के लिए और कोई मालिक्यूल नहीं मिलता, इसलिए हम उसको फिर excess reagent कहते हैं और वो जो ख़त्म हो गया है उसको लिमिटिंग कहते हैं। सिंपल सा मेथड है, इसको आप किसी भी कंपैरिजन मेथड से हल कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपको इसी रिएक्शन का, जैसे कि हाइड्रोजन दो मालिक्यूल होते हैं, ऑक्सीजन एक मालिक्यूल होता है, रिएक्शन करके वो दो वाटर के मालिक्यूल बना लेते हैं। अगर आपको कोई क्वेश्चन में दे दे कि मेरे पास ये जो हाइड्रोजन के मालिक्यूल हैं ये दस हैं और ऑक्सीजन के मालिक्यूल पाँच हैं, फिर भी ठीक है। दो मालिक्यूलों के लिए एक मालिक्यूल होता है तो दस मालिक्यूल के लिए पाँच मालिक्यूल ठीक है। लेकिन अगर आपको दस की बजाय ग्यारह मालिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन दे दे तो ये बैलेंस नहीं है। हमें एक मालिक्यूल के लिए दो मालिक्यूल हाइड्रोजन चाहिए अगर एक मालिक्यूल ऑक्सीजन हो। इसी तरह पांच मालिक्यूल अगर ऑक्सीजन हो तो हमें दस मालिक्यूल हाइड्रोजन चाहिए। अगर हमें ग्यारह दिए हैं तो इसका मतलब ये है कि एक मालिक्यूल हाइड्रोजन का ज़्यादा है, जो कि एक्सेस कहलाएगा।
ये बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है, किसी भी रिएक्शन में आप इस कंसेप्ट को अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें जो चीज़ अगर आप कंटेनर के अंदर थोड़ी सी ज़्यादा मिकदार में डाल देते हैं तो वो चीज़ एक्सेस कहलाती है, और जो चीज़ कम मिकदार में होती है वो लिमिटिंग कहलाती है। और याद रखें, जब भी limiting reactant जो है वो अगर ख़त्म हो जाए तो रिएक्शन स्टॉप हो जाता है, मतलब मज़ीद प्रोडक्ट नहीं बनता। इस कंसेप्ट की समझ अगर आपको ना आई हो तो आप कमेंट में जाके लिखें, मैं इंशाल्लाह आपको उसका आंसर दूंगा। शुक्रिया।